आज बच्चों को बहुत ही इंट्रेस्टिंग चेप्टर पढ़ाना है। हेलो चंदन सर गुड मॉनिंग। कैसे हो आप। गुड मॉनिंग गुणजान। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हो। मैं बहुत अच्छी हूँ सर, मुझे कल ग्यास वेल्डिंग के सारे क्वेश्चन समझ आ गए। अच्छा, क्या आपको गेस वेल्डिंग के सारे क्यूशन याद हो गए हैं। हाँ सर, आप चाहो तो मुझे क्वेश्चन पूछ भी सकते हो। ठीक है, तो मैं आपसे एक क्यूशन पूसता हूँ, जब हम गेस वेल्डिंग स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले कौन सी गेस का वाल्व ओपन करते हैं। सिंपल है सर, आसेटलीन। वाह, बिल्कुल सही जवाब। अच्छा, तो मुझे एक चीज और बताओ, जब हम गेस कटिंग करते हैं, तो कटिंग नौजल को जोब के सरफेस से कितना उपर उठाकर कटिंग करते हैं। बताईए। ओ, ओनली पाँच एमेम सर। बहुत सही जवाब गुजन, मजा आ गया। सर, आप इतने अच्छे से पढ़ाते हो, आप तो हमारे सबसे बेस्ट टीचर हो। हम, मुझे तुम से बहुत उम्मीद है गुजन, तुम एक दिन अपने और अपने माता-पिता का और साथ में मेरा भी नाम रोशन करोगी। लेकिन गुजन, सावधान रेना, वेल्डिंग बहुत जोखिम भरा काम है, इसमें कभी भी दुरगटना हो सकती है। तुम्हें पता है, वेल्डिंग में फ्लेस बेक और बेकफायर कितना कतनाक है। विस्पोर्ट हो जाता है, कभी भी जान जोखिम में आ सकती है। इसलिए यदि कभी भी फ्लेस बेक और बेकफायर हो जाए, तो आपको पता है सबसे पहले कौन सी गैस बंद करेंगे। यस सर, कल ही तो आपने बताया था कि यदि गैस वेल्डिंग में बैकफायर हो जाए, तो तुरन सबसे पहले ऑक्सीजन गैस का वॉल बंद कर देना चाहिए। क्या बात है गुंजन, I'm proud of you, मुझे गर्व है कि तुमार जैसे होनहार बच्चे मेरे स्टूडेंट्स है, अच्छा बेटा, अब आप क्लास्रूम में बेठिये, मैं बस थोड़ी देर में अपने वेल्डिंग की थेवरी क्लास लेने आपके क्लास्रूम में आ रहा हूँ, ठीक है, ओके सर सारे स्टूडेंट को आपकी क्लास का इंतजार रहता है, भगवान मेरे सारे स्टूडेंट्स को खूब तरक्य दे,